Hi, welcome to Bull Invest. Live trading analysis के एक और वीडियो में आज हम देखेंगे कि जो profit हमने banknifty एंड निफ्टी में बुक किया है। अगर आप nifty 50, banknifty या सेंसेक्स को देखोगे तो 0.47, 0.45 एंड 0.47% डाउन है। मगर जब आप ग्राफ को देखोगे तब आपको क्लियरली समझ आएगा कि यार आज का दिन बहुत लोगों के लिए प्रॉफिटेबल होगा। जो बिगनर्स होंगे मार्केट में उन्होंने भी बहुत ईजिली profit बनाया होगा। मैं पहले आपको पोर्टफोलियो दिखा देता हूँ, फिर आगे बात करेंगे कैसे हमने profit बुक की, कहाँ पर मैंने profit बुक किया, कहाँ पे एग्जिट किया, सारी चीज़ों पर बात करेंगे। देखो, अगर मैं आपको दिखाऊं तो दो ट्रेड मैंने ली एंड दोनों प्रॉफिटेबल हुए। एक banknifty की ट्रेड है 41,500 की पुट है और एक निफ्टी की ट्रेड है। तो पहले हम banknifty की ट्रेड देखते हैं। आपको ऐसा बहुत कम ग्राफ देखने को मिलेगा जो इतना स्ट्रेटली ऊपर जाता हो। बहुत ज़्यादा आपको कर्व देखने को मिलते हैं बहुत केसेस में, लेकिन आज के दिन में आप देखो ग्राफ सडनली ऊपर गया। एंड I know जो पहले से इस चैनल को सब्सक्राइब करके जिन्होंने रखा है, बहुत दिनों से प्री मार्केट वीडियोस नहीं आ रही है, अब कुछ दिनों के बाद से रेगुलरली आएगी, don't worry. अब वापस से आपको पहले ही पता चल जाएगा कि अगले दिन हमें कैसी मूवमेंट का वेट करना है। आप देखो यहाँ पर मैंने अपनी profit बुक की थी, आप देख सकते हो मैंने मार्क कर दिया है एंड उसके बाद भी बहुत ऊपर गया मार्केट। अगर मैंने यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ किया होता, मैं वैसे करता हूँ बट आज मैंने नहीं लगाई थी। एंड आप देखो अगर मैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ करता तो मुझे मैक्सिमम profit बुक होता। क्या होता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, अगर आपको पता नहीं है तो ये वाले वीडियो देख लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड बिलीव में अगर आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बारे में पता होगा तो डेफिनेटली आप profit ही बनाओगे, उसका कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है आपको, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं निफ्टी में जो profit बुक हुई 18,200 के पुट में। एक दो पॉइंट्स पर मुझे ऐसा लगा कि मैं कॉल भी बाई कर लूँ, लेकिन उसमें बहुत छोटा profit बुक होता क्योंकि वो छोटे-छोटे मूवमेंट्स थे। लेकिन जिन्होंने भी आज पुट बाई किया होगा उन्हें बहुत बड़ा मूवमेंट मिला। मैं ज़्यादा लॉट में मैंने काम भी नहीं किया आज, एक लॉट एक लॉट में काम किया Nifty and banknifty. And आप देख सकते हो 16,000 का profit अर्न हुआ है। सो दीपावली के बाद ये मेरी चौथी या पांचवी ट्रेड है एंड एक में मेरे को लॉस हुआ था, बाकी सारे प्रॉफिटेबल ट्रेड थे। बट ये वाला क्योंकि मैंने एक एक लॉट में काम किया है एंड अच्छा खासा profit अर्न हुआ, तो मैंने सोचा ये डालनी चाहिए ये वाली वीडियो, क्योंकि यार आपको भी समझ आएगा जब आप वन साइडेड मूवमेंट की तरफ जाते हो तो आप कितना ज़्यादा profit बना सकते हो कम लॉट में काम करके। nifty 50 में अगर आप देखोगे मैंने यहाँ पर profit बुक किया था, मैं आपको मार्क कर दे रहा हूँ क्योंकि इसमें मैंने थोड़ा वेट किया था। banknifty की मैंने profit बुक की, फिर मैं थोड़ा वेट किया, फिर मैंने nifty 50 की बुक की एंड उसके बाद आप देख सकते हो ग्राफ नीचे आने लगा एंड अभी मार्केट क्लोज नहीं हुआ है, 3 बज रहे हैं अभी एंड अभी भी ग्राफ नीचे ही जा रहा है। ऐसे वीडियोस मैं इसलिए अपलोड करता हूँ क्योंकि ये देख के किसी भी ट्रेडर को समझ आता है कि यार कहाँ पर हमें एग्जिट करना चाहिए, कहाँ profit बुक करना चाहिए, वेट करना है नहीं करना है मार्केट। सो ऐसे ही और बहुत सारे वीडियोस प्रॉफिटेबल ट्रेड्स, लॉस के भी वीडियोस हैं जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हो। एक सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने उसकी बना दी है live trading analysis, सो उसे आप चेक कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड हाँ, अगर आपको बेसिक्स नहीं पता है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होता है, आरएसआई इंडिकेटर क्या होता है, क्योंकि इन चीज़ों के बगैर आप लगातार कंटिन्यूसली profit नहीं बना सकते हो, तो ये सारी चीज़ों पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है। आप प्लेलिस्ट सारे चेकआउट करो, बेसिक्स ऑफ शेयर मार्केट की प्लेलिस्ट है, option trading beginners to advance level की प्लेलिस्ट है, option trading strategy की प्लेलिस्ट है। सो यार बहुत सारी प्लेलिस्ट है। अभी आप शेयर मार्केट में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो आज इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day and don't forget to like and subscribe. Thanks for watching.